कि नुराना पेगम अलीना की तर्वेट आप निकी है तुझे लड़की अपने बाप से चेहा बिगार के बाद करें उसके लिए आप क्या कहिए जवान बेटी है वह आप से किसी बात पर नाराज हो मैं अलीना की नाराज की बहुत समझता हूँ आय तुझे से भी तुपने कॉन ले गए अपर बाद हो गया है यह जरू गुलाब का काम है यह उती ने किया मत छोड़ो ना जाने दो चाची वो उमीद से थी और रो रही थी कि उसके बच्चे का क्या बनेगा क्या हम सब किसी ना किसी हद दर तुमारे का सुर्वार है थासा पर मैं मुझे शिदत से हसास हो रहा है कि मैं आपको सब कुछ ना कर सका जो मुझे करना चाहिए थी यह समझोगे हमने अपती कर्ष्टें चला दी है अब इस शेर में कभी नहीं आएगे मेरे खांदान वाले रहते हैं इस शेर में कैसे वापस नहीं आएगे उन्हें भूल अब दुख सती होगे ना बजल्दों की द्धुआएं होगी ना ध्यूरक होगा ना शक्यात किया होगये मैं कि इसमगी बढनसीब मुझा इसर मुपारक हो ति हम हमारा का म बन गया जन्नत वाफॉस जील पर पहुँच गया — वाकी? जन्नत वाफॉस जील पर पहुच गया जिसके साथ कुछ वक्त पहले मेरा निकाह हो चुका है, अपने साथ एक दुख है, कि मैं डैडी और आपकी दुआइं लिए बगार जा रही हूँ, आपकी दुआउं की तलबकार, आपकी बेडी, बेटा, ये कौन लगी है, अमाँ बताते हैं, बहुत सके हैं, पहले बैट ज अलहार, तुम बहुत से हो कि इतनी खुदद्ध क्यों होते हो, कि तुम्हे औरत में शादी के लावारा कुछ विखर ही नहीं आता, अन्वर आया क्या, ये बार उसके गाड़ी खरी है, हाँ, अन्वर भाई आये में, साथ में एक लड़की भी है, लड़की, कौन लड़की मुझे क्या मालूम, जाची बता रही थी कि अन्वर ने शादी कर लिए, शादी कर लिए उसने, बादल हो गई हो तौम, खेर से तुम उमीद से हो, हाँ, मा, इसलिए क्या दसाई है, अलीना पहले मेरी मुखबत थी, अगर अब मेरी गयरत बन गई है, मैं किसी की मत परिज जोड़ सकता, ठी, तो फिर तुम रे इसलिए को जोड़ना होगा, कैनाथ, खेर तो है नव, भावी ने क्या कहा, पयास हमें, आज ही जीद पर रिलना चाहिए, क्यो? क्यों, एकिसा स्वांगी होगा, शेका जाला होगा, अजीद रिलना है, आज एकि-अचि भाग, जाanes जाद के नहीं रहे? अच्छत बतादा येनर् जनुप आमसान् वाद मकर उड़कों के भादी जारहीजी रात्यआ ले आप झाल झाल यहां डर्या ईड़्ावी का जाना पतचाना इच खीन होगी वीडी की सवाइब एंट रेजना प्राश्वड वीडी का तौमी में इसक्षीさ अब ये गारी किसकी भी अरे छोड़ो इसको कहा भाग के जाएगी अरे भारांग खान को जितना बर्बाद होना ता वह हो चुका है अब तू या तो मेरी भी बंकर आएगी या कुछ नहीं नहीं रहेगी अरे चलो अपनी गारी पिछा कर चलो ते वाध को नहीं बैए यह महीं आएगी अच्छा तो यह बहुरों काना ता आएगी आएगी अजया मोगी मोगी आएगी तुम ठीकर लागा हो मुंतस नहीं तुछ सेले आएगी आयास गारी के सेवागी मुझे भी पता है तुम उनको नहीं जानते तुम्हारे साथ है उनको पैचानता लो पस तुम सिर्द अपनी आके खुली रखता है साथ काम के डाल हम आके खुली रखते हैं अचा बाते करके टाहिजाय मत करो पहले ही बहुत देर हो चुकी है ठीके साथ हम अभी जाके हैं सुनो बस के अटे और रेल्वेस का जरूर ख्याल रखता है जी साथ अगरे कि अजने अगरे को अगरे की बहुत दोने में जवाब हैं आप अगरे अगरे पाद्रट्र लागे यह ज़िए तो उनम्ति गेम्स में भेचना चाहिए नहीं काइनाद मैं भाद नहीं रही थी, मैं तो ओर रही थी हाँ भी वाकिक, पैसे एक बाद का शुकार दा करें कि हम लोग वक्ट पर पहुंचें, अगर हम वक्ट पर नहीं पहुंचें ना, तो क्या नाम बताया था आपने? बहराम खान, हाँ बहराम खान, आपके पर काड़ देता, फिर आप काँ सूर दी? मेसे आयास, यह कितने अफ्सोस की बात है कि हम आज भी ऐसे माशिरे में सांस ले रहे हैं जिसमें औरत की हैसियत एक जानवर से भी कमतर है हाँ काइनाथ, तुम कहते हो बिल्कु ठीक है लेकिन हम क्या करें, इस सिविलाइस सुसाइटी में ऐसे ही हो तरही है तो क्या हमें अभी एक दो हजास साल और लगेंगे? अगर हम लोग 5,000 साल पीछे चलेना, तो हमको पता चलेगा कि मुझो दोड़ों के जो लोग थे, हमसे ज्यादा सिविलाइस थे एनिवेज, मैं चलता हूँ मुझकरों बहुत ठका हूँ, तल मुलाकात होती है, ठीक है, ओके? वो, आयास, कल में कालिज नहीं आ सागूँ है, क्यो? सोच रहे हूँ, कल जननत को किसी लेडी डाक्टर को दिखाऊँ, ठीक है, जैसे तुमारी मर्दी, ओके? प्राफेस, ओके जननत, प्राफेस, प्राफेस, प्राफेस. या अला मेरी बेटी को बिच्छा, वो मेरी बेटी को मारते हैंगे, तुमारते हैंगे, तुमारते हैंगे, मेरी बेटी को लेने करिये, प्राफेस, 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 कौन मारेगा मेरी जनत को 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 जनत मैं जड़ता हूँ अभी खामुश याल्ला मेरी बच्टी के बादुशकर उन जालमों से बचा रहा हूँ पेचा अब अन्मर यहां रहता है। मेरे खाल में अब जमीनों की जम्मेदारी अन्मर को सूंती चाहिए अन्मर को भी जम्मेदारी की जा सकती है। पेटा गलती भी तो इंसान से ही होती है ना। अब अगर बाबा असाई ने अपनी गलती पर हवेली चोड़के जा सकते हैं तो अन्मर को भी हवेली चोड़नी होगी। बेटा तुम्हारे बाबा की और बाद थी। वो पीर अन्हाइद शाह की दरगा के सज़ादा निशीन थी। अमा अन्मर भी तो पीर अन्हाइद शाह की गद्धी का चच्च्मचराग है। आपको मालून है कि बाद आप कराची से हवेली वापिस क्यों आ रहे थे। ताके वो अन्मर और कहनाद की शादी खांदान में कर सके। तो क्या हुआ। अन्मर अब भी खांदान में शादी कर सकता है। वैसे मर्द दो दो तीन तीन शादियां तो करते ही है। लेकिन अमा मैं उस दर्की को इस अवेली में मरदास नहीं कर सकता ह। ठीक है। अन्मर आए तो मैं उसे कह देती हूँ। कराचि वाले बंग्लिय पे जाकर रहे ह। मगजा जी अगर आदानमर उस लड़की को कराचि वाले बंग्लिय में रख सकता तो उसे अवेली क्यों लाता। तो क्या मैं इसी लड़की को अपनी अवेली में लख्तू जिसके खांट दाउत पताह की गहित। अगर आजम साहीं वो लड़की जैसी भी है आपके भाई की बीवी है और सावेली की इज़त है अगरो के तूँ अगरो की कौन लोग है कौन लोग ये जो बार-बार आपसे यहां मिलने आपे हैं मेरे कुछ बंदे हैं इन्हें कहां से बिलवाया है मैंने मगर क्यों ये मुझसे पूछती हो क्यों मैंने इन्हें अलीना के लिए बुलवाया है वो क्या समझती है तो इस तरह जलील करके आराम से बैठेगी फारूक पो बच्ची है ना समझ है उन्हें बच्ची है ना समझ है वो एक कालर के दबा है मैं फारूक अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ ना तो मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगी मुझे माफ नहीं करूँगी एक बात याद तो इसका कफारत तुम्हें अदा करना पड़ेगा अमा अदासाई से बात किया है हाँ बटा मैंने की थी बात फिर क्या का अदासाई में बस जवाब दे दिया कहता है अन्मर को जो कुछ करना है वो करे लेकिन अलीना को हविली से निकालना होगा ठीक है अमा मैं अदासाई की बात मानता हूं लेकिन मुझे ये बताएं के अलीना को हविली से निकाल के आखर में कहा लेके जाओंगा बेटा मैंने कसे बहुत समझा है बहुत ही गा लेकिन वो समझता ही मुझ तुम्हें तो बताएं तुम्हारा बाई कितना जदी है अदासाई की इन ही जिदोने बाबासाई की जान लेकि और अब वो मेरे सामने ये नफिर खेच रहें पेटा तुम्हें बुराई क्या है अलीना बेटी तो वैसे भी शहर में रहती है और इसके माबाद में तो वही रहते हैं अम्मा अगर अलीना को शादी के बाद मैंने वहां रखना होता तो यहां पिले कर आता पेटा तुम्हुद सोचे अभी तड़ तो तुम्हारी तालिम मुकमल नहीं ही अगर तुम यहां रहोगे तो काइना किसके साथ रहेगी पेटा तुम्ही समझाओ ना जे जे हम मैं अगरे बाई को किस तरह राजी किया है कि यही तुम्ही कराची के घर में रखेगा और खांदान से एक और शाद की जी जी बेटा इसाइसा करना नहीं है के छ कम हम तुम्हार आजा पिलिए करीझ के जी जी लाद किड़ा कैना इसाद के आशे के जी बाई शाद कर सकाग बाकवे जी हम बेटान से रहे। झाल झाल चाशा जनलत हमारी इस रत है हम उसे उन दर्ण दोकर हमों करम पे नहीं छोड़ सकते तुम तो गोनी पागर मैं आप उसे कि सुनते हो जा समयते हो अब हम उसे कहा कहा तरा आज करेंगे अरे पेटा छोड़ इसे इस तो बिकावा तू कुछ कर न अगर इसमें जरा भी गहरत होती है यह डूब मरता मैं कहता हूँ हाजरा जबान मत चला वरना मुझ से बुरा कोई नहीं होगा यह सब तुम्हारी कट्टूतू की वजह से हुआ है ना तू से यह रास्ता दिखाती और ना हमारी जन्नत को यह दिन देखने पड़ते आज तक हमारे साथ कुछ तो मैं ऐसा नहीं हुआ है कि कोई लड़की अपने मंगेतर से बांगती बिरे चाज़ा यह बैराम खान जन्नत का मंगेतर कबसे हुआ जहां तक मुझे मालू मैं कि तुमने बाबा साही से जन्नत मुझे जने का वादा किया था वादा किया था कोई दी तो नहीं थी मेरी जन्नत कोई मुर्गी का बच्चा तो नहीं कि तुझे मुभद में दे दू अगर यही बात ही तो मुझे बताया होता, मैं खरीदा जन्नत को, तुमने उसी बोली, घर उसे क्यों लगाई? और वैसे भी तुम पजास हो करके मुझे जन्नत के बैसे हुसुन को कर चुके हो। अलहर बेटा, मेरी एक बात सुन ले, जन्नत मेरी बेटी थी, उसके बुरे भले का मुझे ही सोचना था, अरे तेरे पास है ही क्या? अगर वो प्धराम के घर शादी करके जाती न, तो लाखों में खेलती वो लाखों में. अरे ये क्यों ने कहता कि जुआ ख्री में के में वाओ से, इस दुआ करो कि वो किसी मुसीवत पना हूँ. मैं तुनीव में भी उसके लिए दुआ करती हूँ. मैं मेरे पास दौाओं के सिवा है ही क्या? अलीना, मुझे मादून, तुम्हारे सारे दुखों का सबब मैं ही हूँ, मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ. मुझ मुझे बहुत मुझे उसके बहुत मुझे कर दो. कि मुझे मुझे में इंसान को इतना खुदगर्ज नहीं होना चाहिए, कि दूसरे के जिंदेगे अंते कुएं में धकैल दे. हुम, यह सब मेरी गलत नहीं हो का नतीज़ा, क्या किया ताया? शुराब के पीछे दौड़न जो हो गया, सो हो गया. अब क्या हो सकता है? माजी पर रोने के बजाए, बहतर नहीं कि हम फ्यूचर के बारे में सोचें. और हमारा फ्यूचर कम असकम तुम्हारी सहावेली में तो नहीं है. अनुवर, प्लीज मुझ पर आसान करो. मुझे इस सहावेली से निकालो, मेरा दंग उटने लगा इस हावेली में. तो कहाँ चले? कराची में हम रहने हैं. क्यों नहीं रह सकते हैं? इतना बड़ा शहर है. किसी भी कोने में पड़े रहेंगे? अलीना, जरा सोचो, सारी जिंदगी एक कोने में किस तरह कट सकती है? तो सरफ कराची तो एक शहर नहीं है ना? और भी बहुत सारे शहर हैं इस मुल्क में. यहीं भी चले जाएंगे. उसके लिए पैसों की जरुएत होती है. और तुम्हें पता है कि अदा साही? मैं तुम्हारे अदा साही को नहीं जानते हैं. मैं एक दो दिन और इस हवेली में देखूँगी. सब ठीक हुआ तो ठीक है. वरना में खुद ही यह हवेली छोड़के चली जाएंगे. दॉप्टर सही ने खाये कि फिकल्टी कोई बात नहीं है. यह दवाईय लिखे दियें बस आपको तोरज सी कमस हो रही है. परिशान की कोई बात नहीं है. ठीक है. चली. चली. क्यों रो रही आजरा क्यों अपनी भी नीद खराब कर रही और दूसरों के भी चुपकर जा कल मलहा जनत को कहीं न कहीं से दूड़ के ले आज़ा खुदा के वास की चुपकर जा अब खुलाब वो कभी नहीं आएगी जालवोंने मेरी बेटी को जीते जी मार दिया अच्छा हो अगर वो एक ही बार मर जाए ऐसी बेटी से तो हम ऐसे ही अच्छे हरा जाओ तू क्यों नहीं मत था जालिम पापी मैं करता हूँ चुपकर के सोजाओ वरना यह सारी पिस्तिया तुम्हा तमाशा देखे आ हाँ ये एक तेरा ऐसान एगा मुझे इंग पर कर ले बना दे मेरा तबाशा मेरी जमत का तुदू पहले से ही तमाशा बना चुके हो तो तरीका होगी मेरी बेट या नहीं जाना वो पाधर कही कि चुप करके सुजा जुग नहीं खराग वाने है अपनी दी और मेरी दी अँठी आप आई बेटिये मैं बैटने नहीं आई है अलीना कहा है अँठी वो तो हम आप के पूछने वाले थे अलीना कोलेश नहीं आ रही तुम्हें सब मालूम है अलीना कहा है और किस के साथ गई है ये कि मानी आँठी हमें कुछ मालूम नहीं है अगर तुम्हें नहीं मालूम है तो सुन लो अन्वर और अलिना की जिंदगी को खत्रा है अलिना के डैडी ने उनके पीछे बंदे भेज़ दिया है जिस दिन वो उनके हत्ते चड़ गए ना वो दिन उनकी जिंदगी का आखरे दिन होगा अन्वर को मैंने अपने बेटों जैसा समझा था मुझे नहीं मालम था कि वास्तीन का साफ निकलेगा अंटी यह जो कुछ हुआ है हमें इसका बेहर दफसोर से लेकिन लेकिन माने इसमें अलिना की भी रजाबंदिशान मिलते वो तो पादल थी ना समझ थी उसे क्या मालम कि उसकी वज़ा से मुझ पर और खुद उस पर क्या बीतेगी देखें टीब जो कुछ होना तर वो तो हो चुका अब यह दूआ करें और कोशिश करें कि बात आगे ना पड़े अब वैसे भी अलीना ने और अन्वर ने शादी किया कोई गुना तो नहीं किया तुम अन्वर के क्या लगते हैं मैं अन्वर का रिश्चेदार हूं अगर तुमारी बहन इस तरह किसे से शादी कर ले तो तुम कुबूल कर लो कि उसे नहीं, ये सब कहने की बाते हैं, हमसे पूछो जो हम पर गुजर रही है, सिसक सिसक कजी रहे हैं, कोई गूर कर देखता है तो नजरे जुका लेते हैं बहुत बड़ा हुआ है, मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि अलिना के भेल रहें का वियक्षा इतना साफ्त होगा मुझे तो आउंटी के तरस हाना है, बिचारी की हालत कैसी बुरी हो गई है तुम खी कहती हो काइनार, अलाग पर जो कुछ भी कुछ अज़ती है दुगतना तो माँ को यह परता है, पर तो पिचारी तोनों तरफ से आग में चल रही होती बबा वो अनवर कहां किया है जी, पता नहीं, शायद कहीं बाहर गया है तो फिर तुमने क्या फैस्ता किया है किस बात का? अवेली से जाने का जी, वो, मैं क्या कह सकती हो, यह तो अनवर ही बता सकता है मैं अनवर से नहीं तुमसे पूछ रहा हूँ मैं क्या कहूँ, मैं तो अपना घर बात सब को छोड़ा है आपी बताये, मैं कहां जाओ? तुम्हें यह बात घर जोड़ने से पहले सूचने चाहिए थी तुम लोग यह क्यों भूच आते हो के तुम एक भठकावा खावी नहीं हो बलकि अपनी मा की आप रूब, भाई की गैरत और बाप की इज़त भी हो तुम्हारी एक छोटे सी खिलिती, कितने लोगों को रुला सकती है, उनका सब जुका सकती है जीप, मुझे असास है देखो बबाव, हम लोग बहुत इज़तार और रवायत परसंट किशम की लोग हैं हजारां लोग हमारे बजर्गों के मजारों पर आके मनते मानते हैं, नजराने चाहते हैं विस्ट और एतराम के साथ चुक चुक कर हमें सलाम करते हैं वडेरों को वोर्देनी की बज़ा है, हमें वोर्दे कर असेंबली दप पहुंचाते हैं हमें डर है कि कहीं कोई ऐसी बात न हो जाए जिससे ये लोग हमसे दूर हो जाएं मुरीद और मुश्ट का रिष्टा बड़ा नाजर्ग होता है तुम समझ रही हो ना जी तुम यहां से चली जाओ हम जाओ समय की थो काम तो जलो उसे दिखा देते हैं अपना जलवा आप कुछ अलीना बीरी के बारे में कुछ बना सकते हैं क्योंकि आप उनके साथ पढ़ते हैं आप पेखे नहीं तो हम किसी अलीना को जानते हैं और ना हम उसके साथ पढ़ते हैं यह कैसे हो सकते हैं देखिए अब मेरी बात का अब यकीन कीजिए अलीना को बदब अलीना तो पहली तफ़र आने नाम सुझाए तेखिए आप इतना खौफजदा मात हो हमें थोड़ी सी मालूमात उनके बारे में चाहिए और कुछ ने देखिए अगर मुझे जरसे भी मालूमात होगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा लेकिन जब मैं जानता ही नहीं हूं तो मैं आपको क्या बता हूं चलो चलो कहीं और पता कर देखिए आप यास ये लोग कौन थे ग्या पूछ रहे थे आपसे अलीना के बारे हमें पूछ कि अलीना यहां पढ़ती है और अगर पढ़ती है तो उसका उटना बैठना किसके साथ है फिर तुमने उन्हें क्या बताया मैंने क्या बताना था मैंने क्या बताना था मैंने कह देए कि ना तो मैं अलीना को जानता हूं और ना उन लोगों को इसके साथ उसको उटना बैठ यही कि उससे मिलने के इस घर में भी आता था अलीना के तो बहुत से क्लास फेलोस यहां उससे मिलने आते थे मगर तुम ही क्यों पूछ रहे हो क्या किया इंवर में कुछ नहीं किया सिर्फ इतना कि मेरी बेटी को भागा के लिए गया मेरी पुष्टो भीज़त को दाफ़दार कर गया है कालग लगा दी मेरी चेह को यह कालग दाफ मैं अलीना अन्मर के खूंसद होंगा मैंने बंदे भीज़ दी उनके पीछे और वो बहुत जड़ बता देंगी को उनको ठिकाना क्या था पर वो अब कहा है नहीं नहीं फारुख तुम ऐसा नहीं कर सकते वो बच्ची है उससे भूल हुई है इम्राना बेगम वो बच्ची नहीं है दा है दा पारुख एमत के साथ कुछ तो बलगावा दा अगर यही बात है तो सुनो यह कुद्रत का इंतकाम है इंतकाम तुम्हारी वज़े से भी तो किसी इजददार की गर्दन चुकी थी किसी के चेहरे पर कालक लगी थी कोई अच्छा यह खेली तुम्हारा खेला हुआ है मौसुफा ने बद्दा लिया है अपने बाप और भाईयों का इम्राना बेगम बुरा किया तुमने बहुत बुरा किया वक्त आने पे सब बालूम हो जाएगा तुमको कि आयास लगता है अलीना का डेड़ी हमारे खेया कुछ तरंग कर रहा है वो कैसे है यह बाच्छा तुमने की नहीं है कि अलीना का उटना बैटना किसके साथ था येकीन है अन्वर और अलीना का एक साथ कॉलिज से खाय पाना इस शक को एकीन में बज़ता है मुझे कायनाद फिकर हो रही है कि सारा नजला कहीं तुम पर ना गिर लिए मैं भी यही बात कर रही थी कायनाद तुम ऐसा करो कि कुछ जुनों के लिए हवेली चली जाओ नहीं आयास में जननत को अकिला छोड़के हवेली कैसे जा सकती हूं अरे हाँ यह बात तो है नहीं नहीं कायनाद तुम मेरी फिकर बेकुल मत करो को कि यह उल्ड़के हैँ तुम क्यों मेरी वजह से अपने जान जोखन में डालती है मेने जननत ऐसे कोई बात नहीं है वो मेरे इमट्यान करे भी न इसलिए में नहीं जा सकती हाँ हाँ वही कैना जन्नत यहां पर कबसे आये भी है बोर हो रही होगी ना तुमने इसको घुमाया ना फिराया ना खिलाया तो कुछ तो दिखाओ जाके हाँ ये चीके क्यों ना आश्या हम जन्नत को कहीं रेचले चीके चले ठीक है बेटा मलार अला दे तुमाया उपर अपना करम किया है बनना उप्दुश मंगने तु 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 तुमार ही दिया था अरे चाचा है इन मामूली धराशों भी तु खैर है लेकिन इस कमर के दर्द की वज़े से ना फिला तक देए जा रहा है तु नगे सब पता है चाचा यह बाराम खा़ाउ तु उसके कारं दोका की आदा आए छोड़ो इन बातों को यह बताओ के जैनस करुछ पता चला नहीं बेटा थाका करना बयाँ? तो मैं कहाता हूँ को त understands बैरआंसा हम को मैं तो आराम्स इनकूर आराम इससे लिदार। फाधल हो गया हो गया आराम करो आराम अरे जाचा कया करूगा आराम कर दो भात कर लिया आराम आराम यार मलाद, तुम फिकर मत करो, कुछ नहीं हो का जनत को, कुछ भी नहीं हो का जनत को. अनवर, पताने और कितने दिन यहां रुपना पड़ेगा, मुझे कहीं ले चलो, मैं घूमना चाहती हूं, कुछ देखना चाहती हूं. शांक तो कि फनलेंड या मीना बजार लगाओ, यह तुम देखना चाहती है? मैं खुदको इन कुछों के जोड़ी की तरह कैद मैसूस कर रही हूं, है तरफ उंची-उंची दिवारे, मैं तब तंग आ गए हूं. अब यह तो ऐसी होती है, माड़म. सारी जिन्दगी इन बंद दिवारों में, पता नहीं कैसे जीती हैं यह ओरते? नहीं, नहीं आई हो, आदी हो जाओ भी, मैं मालूम है, जब छोटे-छोटे परिंदे बंजरों में कैद किया जाते हैं न तो शुरू में बहुत अपने पर फड़ बढ़ागे हैं, राइस्ता-इस्ता, आदी होग सबर करी लेते हैं. अन्वर, मैं को परिंदा वरिंदा नहीं है, मैं एक पड़ी लिखी लड़ती हैं, और कमस कम मैं इन बातों की काल नहीं है, मुझे मालूम है, आईनो अलीना, लेकिन मैं ये भी जानता हूँ के, हमें कैसी कष्टी के मसाफिर हैं, इसके चत्व हमारे हाथ में नहीं है, अच के बाद जहान अफूदे चाहिए, कहां जा रहे हैं, जन्नत मिल गए क्या, नहीं सहीं, मेरी ऐसी किस्मत कहा है, पता नहीं मेरी बेटी जन्नत की किस्मत में मिक्यालिक है से, पिर जहां क्या क्या कर रहा है हो, सहीं मेरे भती जो को पता नहीं किसकी गाड़ी ने चक्कर बारी है, तो मैं उसको इस्पिताल दे गारी में आदनी जाते हुई देखा, यही तो पता नहीं चला, उसी के लिए तो निकले हुए हैं हम सब, लेकर कहा जाएगी, हम उसे जून कर रहे हैं कि देख लेना खुलाब, हाँ सही अभी तो उसकी रुकसती भी होनी है, सही आप जीहिल की तरफ जा रहे हैं, चलू आप ईषड़ में धाय में जाईजा भी होनी हैं कि देखार बने कि देखार भी हमा झादानी कि देख जो फुला, यही तो आप rejection कि देखार रहे हैं, सही हैं कि में हैं हृε हुए हैं ब iht atau कि अधने को उसाे प Then Whyak kuv में ख governo वे कर देखारे हैं, हम को घा YouTube कह罵ा ल載ंगी Cinnamon में भी झाल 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 झाल